Good morning class. In today maths class we discuss the answers of the homework that I given you yesterday based on prime and composite number. आज हम जो आपको मैंने कल के होमवर्क में प्राइम एंड कंपोजिट नंबर बताया था उससे रिलेटेड जो होमवर्क दिया था उसके आंसर्स को डिस्कस करेंगे। मैंने आपको बताया था what is prime number and what is composite number. एक बार फिर से रिवाइज करा दूँ। Prime number are the number those has only two factors, one and itself. Prime number वो नेचुरल नंबर है जिसके सिर्फ और सिर्फ दो ही फैक्टर होते हैं, वन एंड the itself, यानी कि उसका वन के अलावा और कोई फ्रेंड नहीं होता। And composite number, number that has more than two factors. Composite number जिसके दो से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं। One is neither prime nor composite, one ना तो प्राइम है और ना ही कंपोजिट नंबर है। Two is the only even prime number and rest of the prime numbers are odd. Two एक अकेला प्राइम नंबर है जो इवन है और वो सबसे छोटा प्राइम नंबर है और बाकी के सारे प्राइम नंबर्स ऑड होते हैं। कंपोजिट नंबर में आपको ऑड कंपोजिट नंबर भी मिलेंगे और इवन कंपोजिट नंबर भी मिलेंगे। ये सारी बातें मैंने आपको बताई। फिर उसके बाद मैंने उससे रिलेटेड आपको कुछ होमवर्क दिया। मैंने बताया determine whether each number is prime और कंपोजिट, यानी आपको मैंने कुछ नंबर्स दिए और मैंने बता पूछा कि इसमें से कौन सा नंबर प्राइम है और कौन सा कंपोजिट। I hope आपने कर तो लिया ही होगा, फिर भी एक बार अपने आंसर्स को चेक करते हैं। Let's see first question. पहला नंबर क्या था? सिक्स, the even number, तो ये क्या है? कंपोजिट। तो हम पूरा कंपोजिट भी लिख सकते हैं और ओनली सी भी लिख सकते हैं शॉर्ट फॉर्म में। Then seven कौन सा नंबर है? प्राइम नंबर है। नाइन वन से भी, थ्री से भी और नाइन से भी डिविजिबल है, यानी ये कंपोजिट नंबर है। इलेवन सिर्फ वन और इलेवन से डिविजिबल है, तो ये प्राइम नंबर है। ट्वेंटी थ्री वन से और ट्वेंटी थ्री से और किसी नंबर से डिविजिबल नहीं है, तो ये भी प्राइम नंबर है। ट्वेंटी फाइव वन से, फाइव से, ट्वेंटी फाइव से, तो ये क्या है? कंपोजिट नंबर है। फोर्टी फाइव वन से, थ्री से, फाइव से, नाइन से, फिफ्टीन से, फोर्टी फाइव से, है ना, तो ये कंपोजिट नंबर है। नेक्स्ट फिफ्टी वन, तो वन से, थ्री से, और भी बहुत सारे नंबरों से डिविजिबल है, सेवनटीन से, तो ये प्राइम नंबर नहीं है, कंपोजिट नंबर है। यानी जैसे ही वन से ज़्यादा फैक्टर, वन और इटसेल्फ के अलावा अगर एक भी फैक्टर हमें ज़्यादा मिल गया वो नंबर कंपोजिट नंबर है। अगर सिर्फ वन एंड इटसेल्फ वही नंबर मिला, दो ही फैक्टर मिले, तो वो नंबर प्राइम नंबर है। क्लियर? नाइन्टी थ्री वन से, थ्री से, है ना, और भी बहुत सारे नंबरों से डिविजिबल है, तो ये भी क्या है, कंपोजिट नंबर है। Next one hundred one, one and itself prime number है। Forty eight, one two four three six और बहुत सारे नंबरों से डिविजिबल है, तो ये क्या हो गया, कंपोजिट नंबर है। One hundred two even number है, तो ये भी कंपोजिट नंबर है। कि मैंने आपको बताया टू एक अकेला इवन प्राइम नंबर है, बाकी के सारे प्राइम नंबर्स ऑड होते हैं। तो पहले ये क्लियर करना आसान हो जाता है कि अगर इवन नंबर है तो वो ऑब्वियसली कंपोजिट नंबर ही होंगे। ऑड नंबर में हमें देखना पड़ता है कि उनके कितने फैक्टर हैं। दो फैक्टर हैं तो वो कंपोजिट नंबर नहीं है, प्राइम नंबर है, और अगर दो से ज़्यादा फैक्टर है तो वो कंपोजिट नंबर है। I hope you all are clear. Thank you.